अस्सलाम everyone, welcome back to my channel Zara tasty kitchen. और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही स्पाइसी टैंगी आलू kachaloo की recipe और बहुत ही क्विक बन जाती है, बहुत इजी है। इसको आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप ramzan में ट्राई कीजिएगा और इवनिंग स्नैक्स के लिए उसे ट्राई कर सकते हैं आप। तो उसके लिए मैंने आलू उबली ली है। तो ये देखिए आलूओं के चार टुकड़े कर लेने हैं इस तरीके से और इस तरह सारी आलूओं को काट लेंगे। जो ज़्यादा बॉयल हो चुकी हैं आलू, हल्की सी टूट रही हैं तो उसका कोई मसला नहीं है, वो मसालों के साथ बाद में मिक्स होके बहुत ही टेस्टी कोटिंग जो है रेडी हो जाती है आलूओं के ऊपर। जैसे ये फ्रेश आलू है तो इसके ऊपर एक अच्छा सा कोट देंगी तो उसका कोई मसला नहीं है। तो इस तरीके से आपको चार टुकड़े कट कर लेना है और अगर आलूओं का साइज़ बड़ा है तो फिर आप छः टुकड़े भी कर सकते हैं जैसे मैंने अभी किया। तो अपने चॉइस के हिसाब से वेजेस में काट लें, क्यूब्स में काट लें, it's totally up to you. और उसके बाद इसके लिए मसाला रेडी करते हैं। आलू हो गया है तो अब ये मिक्सर जार ले लिया और उसमें मैंने पाँच से छः हरी मिर्ची डालनी है। लेस स्पाइसी मिर्ची है, ज़्यादा तीखी है तो कम डालिएगा, दो से तीन डालिएगा। फिर मैंने एक मुट्ठी पुदीना और एक बंच जो है हरी धनिया तोड़ के डाल दिया। ये है खटाई, तीन चम्मच यहाँ पे खटाई मैंने ली है। वो जो नॉर्मल जो दालों में डलती है ना, दाल में हम लोग डालते हैं, मम्मी लोग बनाती हैं, ये वही है। उसके अंदर का मसाला और खटाई के ऊपर की स्किन को अच्छे से स्पून से खुरच लें और उसके बाद इसको निकाल लें। और उसके बाद इसमें डाल देना है दही। और दही यहाँ पे मैंने एक कप ली है। दही थोड़ी ज़्यादा डालेंगे तो और टेस्टी बनेगी। मेरे पास इतनी अवेलेबल थी तो मैंने इतनी डाली है। आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, कम ज़्यादा अपने हिसाब से। भुना हुआ ज़ीरा और नमक डाल दिया मैंने। और उसके बाद अब जो है इसको मिक्सर जार में पीस लेंगे। तो ये बारीक सा देखिए पेस्ट मैंने रेडी कर लिया है। और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं अगर आपसे नहीं पिस रहा है तो। इससे थोड़ा सा गीला गीला सा kachaloo लगेगा, वो भी बहुत मज़े का लगता है। मैं थोड़ा सूखा टाइप का बना रही हूँ तो ये आपकी चॉइस है। दही ज़्यादा डालेंगे तो फिर आपका थोड़ा ज़्यादा ही वो स्टिकी स्टिकी सा होगा, जो खाने में बहुत यमी लगता है। तो मैंने थोड़ा सा मसाला मसाला जो भी बनाया ना, मैंने डाल के मिक्स किया। उसके बाद फिर से डालूँगी, फिर मिक्स करूँगी। एक बार में मैं मैं नहीं डाल के मिक्स कर रही हूँ। तो थोड़ा थोड़ा एट अ टाइम डालें और उसके बाद इसको मिक्स करें और टेस्ट कर लें, क्योंकि हो सकता है ये स्पाइसी हो। सॉल्ट मैंने सिर्फ दो चुटकी डाला है इसमें। उसका रीज़न ये है कि खटाई में बहुत नमक होती है, ठीक है। तो प्लीज़ नमक डालिएगा ही मत, या फिर दो चुटकी डालिएगा, दो तीन चुटकी टेस्ट करने के बाद बाद में डालिएगा। ये ज़रूर ध्यान देना है आपको, क्योंकि खटाई में बहुत ज़्यादा सॉल्ट होता है, तो वो आप अपने हिसाब से ज़रा देख के सोच के तभी डालिएगा, वरना आपका पूरा kachaloo ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए अब धनिया के पत्ता लगा के मैंने सर्व किया। तो I hope आपको मेरी चटपटे aloo kachaloo की recipe पसंद आई होगी। Thank you so much for watching. See you in my next video. अल्लाह हाफिज़।